यहां कि मान्य नेता तेजश्वी यादो ने कहा कि लोग तो 5 स्टार टेंट में रहता है एक दिन महोदय को अगर उस टेंट में रहना हो अगले दिन खटिया से उठेंगे नहीं तेजश्वी यादो को समझ में नहीं आएगा भाई तुमने बिहार को फाइव इस्टार होटल जैसा छोड़ा कहा है? ऐसा कहना है प्रसांत किसोर का और प्रसांत किसोर ने तेस्वी पर जवरदस्त अटेक किया है। प्रसांत किसोर के लोग पदियात्रा के समय फाइव इस्टार टेंट में रहते हैं। एक दिन तेस्वी आदब को टेंट में रहना हो तो अगले दिन खटिया से उठेंगे नहीं। तेस्वी आदब को बाहर से उजला चमकता हुआ दिखता है तो उन्हें फाइव स्टार लगता है। कि वहाँ पर लड़के किन परिसानी में अपना जीवन खफा रहे हैं। मगर ये बात तेस्वी आदब को समझ नहीं आएगा। तेस्वी आदब ने बिहार को फाइव स्टार जैसा छोड़ा कहा है। फाइव स्टार टेंट में रहें यहीं सपना लेकर तो आज वो इन टेंट में रह रहे हैं। तो आपको बता दें कि प्रसान्थ कि सोर ने तेस्वी आदब पर हमला किया है। इसलिए क्योंकि तयस्वी आदम ने पहले हमला बोला था प्रसांद किसोर पर और उनके टेंट में जो पदीयातरा के समय रुकने की जो खब्रे आती रहती थी उसको लेकर कर कहा है कि 5 स्थार सुविधा वाले टेंट में प्रसांद किसोर रुखते हैं साथी साथ उनके साथ जो लोग हैं उनको भी रुखवाने की वेवस्था करते हैं इसी पर प्रसांत की सोर काफी ज़्यादा गुस्सा हो गए और उन्होंने तेस्वी आदब पर जम कर हमला बोला है आप भी वो वीडियो सुनिए उन्ठेंगे नहीं उसको लग रहा है कि टेंट बाहर से उजला चमकता हुआ दिखता उसको मालूम नहीं है कि उसमें रहने वाले लड़के किस गर्मी किस परिशानी में अपना जीवन खपा रहें जो तेजस्वी आदों को समझ में नहीं आएगा भाई तुमने बिहार को फा किस तरीके से प्रसांत किसोर ने तेजस्वी आदब पर हमला बोला है तो तेजस्वी आदब ने जिस तरीके से पीके पर जवरदस्ट अटैक किया उसी को ले करके पीके काफी ज़्यादा गर्म दिखाई दे रहे थे और उन्होंने बताया कि इस टेंट में वैसे लड़के नहीं तो फिर कैसे फाइव स्टार्ट यहां पर हो सकता है तो फिलाल इस ख़बर में इतना ही है दर्स न्यूज को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें धन्यवाद